वाणी अमृतमय सुन जिनकी, बुद्धि ब्रह्म को धारती मिल कीजे। बुद्धि ब्रह्म को।
ये जो सिर्फ हमारी हिंदी के प्रवचनों को जो भारत के लोग थोड़ा इंग्लिश में करेंगे, वो अमेरिका के अनुसार, चूँकि वहाँ की इंग्लिश में ब्रिटिश अंग्रेजी में फ़र्क है, उसको वो अमेरिका के अनुसार ट्रांसलेशन करने आई हैं और बहुत एजुकेटेड, शिक्षित हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं और आध्यात्मिक हैं, ध्यान साधना में बहुत अच्छी हैं बेट्सी। यद्यपि वो हिंदी से ट्रांसलेशन करना पड़ता है, इसलिए उनको प्रवचन के लिए हमने नहीं कहा। ये थोड़ा सा वैलरी हिंदी से कुछ कह लेती हैं। और यहीं पर एक आत्मानंदा आई हुई हैं। ये दो बहनें हैं, दोनों बहनों ने संन्यास लिया है, शिवानंदा और आत्मानंदा ने, और बहुत समर्पित हैं। और इन्हीं की शिवानंदा की एक बेटी एलिजाबेथ हैं, जिन्होंने मेरे एक देहो हमसे चैतन्य हम तक पुस्तक को, जो इंग्लिश में पुस्तक बनाई है, वैलरी ने मेहनत की है, उसको अपने मुख से बोलकर एक सीडी बनाई है, जो इंग्लिश में मेरे प्रवचन को बोला है। वो एलिजाबेथ भी शायद बारह तारीख तक, और शिवानंदा जो इनकी बहन है आत्मानंदा की, जो दोनों बहनों ने संन्यास लिया, वो भी शिविर में आने वाली है। खास बात मैं इसलिए चर्चा करता हूँ कि कुछ बातें किसी समाज की बुराइयाँ जल्दी हाईलाइट होती हैं, विशेष करके पिक्चर में जो लोग आ रहे हैं, इसको हम किसी देश के संस्कृति मान बैठे। पिक्चर में जो आता है सब कुछ नहीं है, ये समाज को ठगने के लिए इस ढंग का प्रदर्शन करते हैं। विदेशों में भी बहुत कुछ लोग हैं जो बहुत स्वतंत्र हैं, स्वेच्छाचारी हैं। फिर भी मैं एक बात कह सकता हूं कि उस राष्ट्र के नियम कानूनों को जितना मानते हैं, भारतीय नहीं मानते। यदि इनको ये कह दिया जाए सभा में शोल्डर ढक के आना है तो खुले शोल्डर नहीं आएंगे, इतना नियम का पालन करते हैं। नहीं तो नहीं जाएंगे, पर नियम का पालन करेंगे। ये दो साल से ज़्यादा भारत आती है वैलरी, हमारे साथ है, सब साधुओं के बीच रहते। ऐसी भारत की नारी साथ रहे तो लोगों को भी संदेह होगा और हमें भी चिंता रहेगी ये किसके पास बैठी है, पर ये कहीं रहती है हमें चिंता नहीं रहती। इसका मतलब है कि एक भ्रम पैदा हुआ है भी कुछ विदेशियों को देखकर कि वहाँ के लोग बहुत स्वतंत्र और मनमुखे हैं, पर ये हमारे साथ रहकर हमें पता है कि शायद भारत की नारी रहे तो हमें भी चिंता होगी, पर इसके लिए हमें चिंता नहीं है।
इसी तरह से बेटसी यहाँ रहती है, किसी आश्रम में छोड़ना है हम छोड़ देंगे, पर भारतीयों को हमें चिंता करनी पड़ती है, क्योंकि ये नए नए विदेशियों के चरण चिन्हों पर भागना शुरू किया है। और ये उस देश की सारी बातें जानते हैं, इनको पूरी स्वतंत्रता है। यदि इसी के ये भूखे होते तो उस देश में कमी नहीं है, इसलिए उस देश से जब यहाँ आते हैं तो ये कुछ सीखने आते हैं, अपने शरीर को बेचने नहीं आते। मैं तो चाहता हूँ कि भारतीय लोग इनको देखें और इनसे भी कुछ सीखें। जहाँ भारतीयों का अपना एक चरित्र है, तहाँ जो वर्तमान स्थिति है बहुत विकृत हो रही है। इसलिए मैं कहूँगा कि आप उन विदेशियों के छोड़ें जो एक आध यहाँ आ जाते हैं और आगरे का ताज महल देखने जाते हैं, कुछ जयपुर के राजभवन देखते हैं, कुछ और जगह भी जाते हैं। वो लोग भी आते हैं, घुमक्कड़ मनमुखी नशेड़ी लोग भी आ जाते हैं, लेकिन वो लोग भी हैं जो भारत के संतों को मिलने आते हैं, उनके दर्शनों के लिए जाते हैं, उनसे कुंडलनी जगाना सीखते हैं, आज्ञा चक्र जगाना सीखते हैं, तीसरी आंख खोलना सीखते हैं, थर्ड आई, और इसी तरह से ध्यान सीखने आते हैं। और उनके अंदर ये है कि परमात्मा क्या है, कैसे मिलेगा। और ये इतने सरल हैं जो हम हजार साल पहले जितने सरल थे अध्यात्म के मामले में उतने ये सरल हैं, बड़े सीधे हैं। इनको जो बताओगे बड़े प्रेम से स्वीकार करेंगे। आज भारत के लोग इतने मत मतांतरों को सुन चुके हैं कि इनकी खोपड़ी पर अब कोई सही चीज भी दर्शाना बड़ा मुश्किल हो गया है। इसलिए मैंने थोड़ा जिक्र किया, इनकी महिमा के लिए नहीं किया, तुम्हारी प्रेरणा के लिए किया कि विदेशों का कचरा ही मत उठाओ, वहाँ कुछ अच्छाइयाँ हैं जो सीखने लायक हैं भारतीयों को। वहाँ इतनी अच्छाइयाँ हैं कि आपको हजारों साल अभी लगेंगे वहाँ की अच्छाई सीखने के लिए। यहाँ हम कचरा ऐसे फेंक देते हैं, केला ऐसे फेंक देते हैं, गंदगी करते हैं, अपना घर गंदा रखते हैं। ये बड़े व्यवस्थित रहते हैं, साफ सुथरे रहते हैं। यदि मेरे किसी कपड़े का इतना धागा यदि यहाँ निकला होगा तो इसकी नज़र पड़ेगी, तुरंत उस धागे को काट देगी। इनकी बाहर की सफाई, व्यवस्था, बैठना उठना ये भी नहीं अच्छा लगता है। और ये हर दिन एक तरह का वेश बदल लेती है, कभी साफा बांध लेगी, कभी कुछ कर लेगी, तो कभी कभी हंसी में, हंसी में हम कहते हैं जैसे ताश का पत्ता होता है ना, उसमें एक जोकर होता है, जोकर।
मैं इसलिए कि बहुत कुछ प्रवचनों से नहीं सीखा जाता, कुछ देख सुन के भी सीखा जाता है। एक दिन मेरे, अब मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, मेरे भाव में एक बाल सफ़ेद आ गया तो काफ़ी इसे चिंता रही कि कब उखाड़ के डालूं, पर वो नहाते धोते, चूँकि वो सफ़ेद होता है वो ज़्यादा आगे निकला रहता है, वो नहाते धोते कभी अपने आप टूट गया। नहीं तो इनकी कोशिश थी, क्योंकि वो लोग सोचते हैं ये बाल खराब लगता है, इन्हें खराब लगने की बड़ी चिंता रहती है, अच्छा लगना चाहिए। और फिर जिस पर किसी की श्रद्धा हो तो और अच्छा लगे, ऐसी भावना रहती है। तो ये लोग ठीक रहना, ठीक पहनना, ठीक उठना सीखते हैं, सिखाते हैं। कोई चीज़ लिखेंगे तो भी बड़ा सिस्टमेटिक ढंग से लिखना चाहते हैं। तो ये सब बधाई के पात्र हैं। और आप लोगों ने भी जहाँ भारतीयों का जीवन देख रहे हो, तो मैं भारतीयों को इसलिए सुना रहा हूँ कि जो नई पीढ़ी सिर्फ पिक्चर देखती है, और जो पिक्चरों में आता है वो कुछ लोगों का धंधा है समाज की कमजोरी को देखकर पैसा कमाना, वो सच्चा जीवन नहीं है। उन लोगों में भी यद्यपि हमारे लोगों से पतन ज़्यादा है, पर फिर भी उनमें अच्छे भी बहुत लोग हैं। एक बार मैं दिल्ली से बैठा ट्रेन में, उसमें एक रसियन लड़की बैठ गई और भारतीय लड़का था। उस रसियन लड़की ने भारतीय से शादी की थी। कुछ एक अमृतसर की साध्वी भी थी, वो थोड़ा उनसे बात करना चाहा, तो चूंकि भारतीय जो लड़का था दुभाषिया था, वो रशियन हिंदी नहीं जानती थी, तो उन्होंने पूछा कि आपको रशियन हस्बैंड अच्छा लगता है कि इंडियन? शादी तो इंडियन से की थी। तो वो कहती थी मुझे एक का ही पता है, मुझे दूसरे का पता नहीं। ये विदेशी लड़की की बात बताता हूँ, इतनी सहज कि वो सोच के कोई उत्तर नहीं, सहज ऐसा निकला। और इसी तरह हम अपनी एक सहजता के कारण अपना उदाहरण देते हैं। हम सन, हमने संन्यास लिया, छिप के भागे नहीं, पकड़ लेते, आने न देते, तो सात महीने तक मुझे ढूंढते रहे। गुरु पूर्णिमा को कानपुर में मेरे पिता ढूंढते हुए आ गए। सन्यासी को गृहस्थ के पैर छूना मना रहता है। मेरे पिताजी ढूंढते ढूंढते जब सामने आए, तो चूंकि बचपन से मेरे को आदत थी उठकर प्रणाम करना, स्कूल जाना तो पैर छू के जाना, बाहर से आना तो पैर छूना हमारे स्वभाव में था। तो जब वो मेरे सामने पड़े, मेरे दोनों हाथ उनके पैर पर पहुंच गए। और वो गुरु पूर्णिमा का दिन था, सैकड़ों साधु, सैकड़ों साधु थे वहाँ। तो साधुओं ने देखा कि मैं सन्यासी हूँ, किसी गृहस्थ के पैर छू, उनको ये पता नहीं। तो जब उन्होंने कहा तुम साधु होके गृहस्थी के पैर छूते हो, कौन है ये? तो मैंने कहा मेरे पिताजी। तो कहने होंगे पिताजी, वो गृहस्थ है, तुम साधु बन गए हो।
तो इतने में जब उन्होंने कहा तुम्हें पैर नहीं छूना चाहिए, मैंने कहा मुझे इतना सोचने का ख्याल ही नहीं रहा, सामने आए मेरे हाथ पैरों पर पहुंच गए। जैसे मनुष्य के मन में क्रोध दुश्मन को देखकर, अपोजिट सेक्स को देखकर काम सहज आता है, फिर विचार से रोकता है, तो विचार से तो बात सहज आदत जो होती है वो काम करती है। तो हमारे अंदर बचपन से जो सुना था कि प्रातःकाल उठ के रघुनाथा, मात पिता गुरु नाम ही माथा, तो ये हमारे बचपन का जीवन रहा। हमने रामायण पढ़ी नहीं, हमारे जीवन में कुछ बातें घटित रही हैं। इसी तरह से सुना ब्रह्मचर्य ही जीवन है, पढ़ा तो हम भी विद्यार्थी थे और हम तो 11 वर्ष की उम्र में पढ़ना शुरू किया, 21 वर्ष की उम्र में छोड़ दिया। हाँ, 10 वर्ष हमने पढ़ाई की, तो 10वीं तक पढ़ा और कुछ संस्कृत की परीक्षाएं दी। तो उस समय पढ़ा ब्रह्मचर्य ही जीवन है, तो जब विद्यार्थी थे तो समझ लो तुम्हारे हिसाब से तो जवान हो गए थे। तो उस समय स्त्रियां सहज प्रिय लगने लगी। लेकिन पढ़ा था डिवाइन लाइफ सोसाइटी की डॉक्टर शिवानंद के यहाँ से निकली पुस्तक ब्रह्मचर्य ही जीवन है, उसमें कहा किसी के प्रति विकार आए तो अपने विकार को ठीक करने के लिए, विकार की पूर्ति के लिए नहीं, विकार को ठीक करने के लिए माँ का स्मरण करना चाहिए। उस समय हम भगवान को समझते भी नहीं ज्यादा, तो भगवान का स्मरण उतना अच्छा न बनता। माँ देखी थी, माँ की पवित्रता, माँ के साथ बैठे, माँ के साथ लेटे, माँ का स्तन का दूध पिया, माँ की छाती पर लेटे रहे, वो हमें बचपन का स्मरण होता। फिर मेरे से एक छोटा भाई था, उसको भी देखते थे, तो सहज मन में माँ की याद आते, पवित्रता आती। माने पवित्र को याद करते पवित्रता आती है, बुरे को देखकर बुराई आती है। इसलिए अपने स्मरण में पूज्यों का स्मरण करना चाहिए। हमारे यहाँ गाय का पूजन होता है, गाय को हम पैर नहीं लगाते, गाय को जूठा नहीं देते। इसलिए खाने के पहले जो पहली रोटी बनाते थे, अब रोटी ना बनाओ तो थोड़ा आटा निकाल दो। खाने के पहले, आटा गूंदने के पहले थोड़ा सूखा आटा निकाल दो, फिर इसके बाद आटा गूंदो। पहले रिवाज था पहली रोटी कच्ची बनाते थे, वो तवे में जरा सा सेंक के उलट लेते थे, पके ना, जिससे धोखे में भी खाई ना जाए, वो गाय के ही हक में जाए, इसलिए अग्रासन बोलते थे उसे, अग्रराशन, खाने के पहले जो निकाल दिया जाए। तो गाय को जूठा नहीं देते थे, लात नहीं मारते थे। और एक दिन चूंकि डंडा मजबूरी है, हाँकना ही पड़ता है, तो एक दिन ऐसा त्योहार होता था जिस दिन गाय मौन चराई जाती थी। उस दिन गाय को हाँकने के लिए मयूर के पंखे रखे जाते थे। पंखों से गायों को हटाना, डंडा नहीं मारना, और मौन चराना माने आवाज भी नहीं देना, ऐसे करके गाय को नहीं रोकना, अपमानित शब्द नहीं बोलना। ऐसे हमारे यहाँ एक चीज रही है पूज्य भाव, जिसके लिए पूज्यता रहती है। इसलिए हम भी ध्यान में किसका किसका ध्यान करना चाहिए, गाय का भी ध्यान कर सकते हैं, ब्राह्मण का ध्यान कर सकते हैं, पिता का ध्यान कर सकते हैं, माता का ध्यान कर सकते हैं, पीपल का ध्यान कर सकते हैं, और पृथ्वी माता का ध्यान कर सकते हैं, चंद्रमा सूर्य का ध्यान कर सकते हैं, आकाश का ध्यान कर सकते हैं, विशाल सागर का ध्यान कर सकते हैं, और जिनके प्रति पवित्र बुद्धि हो उन सभी देवी देवताओं का ध्यान कर सकते हैं। हमारे यहाँ पूज्य और पवित्र का बड़ा महत्व है। पूज्य, पूज्य को जब हम स्मरण करते हैं तो हृदय में पवित्रता आती है। पूज्य होना चाहिए, चाहे वो आदमी की शक्ल में है, चाहे पशु की शक्ल में है, चाहे वृक्ष की शक्ल में है, जिसकी याद से पवित्रता आती है। तभी मैंने अभी कहा माँ भी हमारे लिए पवित्र है। किसी के लिए वो स्त्री होगी, हमारे पिता के लिए वो पत्नी थी, किसी के लिए कुछ और लगी होगी, उनकी भी जवानी रही होगी, लेकिन हमारे लिए हमारी माँ पूज्या थी, वंदनीय थी। इसलिए उनका स्मरण मेरे को पवित्र करेगा। मैं नहीं कह सकता मेरे पिता को भी उनकी याद से पवित्रता आती होगी, जरा ध्यान रखें, ये सवाल इसका नहीं है। मेरे पिता की वो पत्नी थी, उनके मन में विकार आता होगा, पर अब ये तब अपन सोचते भी नहीं थे, अब सोचते हैं, लेकिन हमारे लिए वो पवित्र थी, इसलिए उनकी समीपता, उनकी शक्ल की याद मेरे मन में आते ही मन का काम शांत हो जाता, विकार मिटते। इसी तरह से जो भगवान को मन में ध्यान करते हैं, जब मन में कोई विकार आए तो भगवान का स्मरण करो, भगवान के रूप का स्मरण करो, भगवान का नाम जपो, भगवान की महानताओं का, करुणा का स्मरण करो। वो मुक्ति देने वाले हैं, निर्विकारता देने वाले हैं, हमारे दुख रोग मिटाने वाले हैं, उनकी याद करो। और वो अंतर्यामी भी है, एक शरीरधारी होते हुए अंतर्यामी है, वो हमारे अंदर की सब जानते हैं, उनसे छिपा नहीं है। इसलिए जिनसे हमें लाभ लेना है वो मेरी कमी देखेंगे तो नाराज होंगे, इसलिए उनके लिए मैं साफ हूँ। भगवान मेरे हृदय में यदि विराजमान होके देखें हैं तो तो हैं ही, पर मान लो ना हो और याद करने से आ जाएं तो तुम्हारे हृदय में आने के बाद उनके, उनको मेरे मन में कोई विकार न मिले, क्योंकि मेरे अंदर उपस्थित है। यदि एक लड़के को के सामने होने पर हम बुराई नहीं कर सकते, तो जिनके हृदय में भगवान विराजमान हो वो हमें बुराई नहीं करनी चाहिए। ऐसा स्मरण धीरे धीरे करना चाहिए। जब तक हम व्यापक परमात्मा को न जान पावें, मुमुक्षु न हो, पूर्ण रूपेण हम सन्यासी का जीवन नहीं जी रहे, तब तक हमारे लिए मंदिर परमात्मा है। सारी स्त्रियां एक समान नहीं है, सारे पुरुष एक समान नहीं है। हम पहले विभाजन करते हैं। भारत ने समाज को बांटा है, सब पत्नियां नहीं है, सब पति नहीं है। इसलिए जो पूज्य है तो सब सकलें भगवान की नहीं है। इसलिए राम भगवान है, कृष्ण भगवान है, शिव भगवान है। ऐसे चित्र रखना जिनको हृदय से भगवान स्वीकार कर सके, जिसको तुम भगवान मानते हो। जैसे हमको जब पढ़ा अपनी माँ का स्मरण करो आंख बंद करके, तो जो मेरी माँ थी उसका स्मरण, लिखने वाले की माँ का नहीं, तुम्हारी माँ का नहीं, मैंने अपनी माँ का स्मरण किया। तो हम लोग ये भी कभी-कभी गुरुदेव की जय बोलते हैं, तो लोग बोलते हैं अपने अपने गुरु महाराज की जय, अपने गुरु महाराज की, उसकी तो बोल ही सकते हो। तो आप अपने भगवान का स्मरण करो, जैन भगवान का, बौद्ध भगवान का, आ, किसी और के भगवान का, वो है भगवान, बुद्ध भगवान है, कृष्ण भगवान है, राम भगवान है, सब भगवान है, पर मेरे भगवान है जिसको मैं भगवान मानता रहा हूं। ये जरा ध्यान रखो, मेरी मां कौन? जिसको मैं मानता हूं, जिसका मेरा मन स्वप्न में भी मां मानता है, अंधेरे में भी मां मानता है, दिन में भी मानता है, नाराज हो जाऊं तब भी मेरी मां मां ही होती है। ये नहीं है कि सुबह मां होती है शाम नहीं होती, मेरी मां तो मां ही होती है। इसी तरह से मेरे भगवान भगवान है। यदि मेरे मन की ना करें तो दुष्ट हो जाते हैं। यदि भगवान ने मेरी कामना पूर्ति नहीं की मेरे ही हित के लिए, जिसमें वो हित समझते हैं करते हैं, क्योंकि मेरा भला किसमें है वो जानते हैं, मैं नहीं जानता। रामकृष्ण परमहंस से उनको कैंसर हो गया था, तो भक्तों ने कहा आप माँ से प्रार्थना करो, माँ से कहो वो ठीक कर दे। उन्होंने नहीं कहा। फिर लोगों ने कहा जब माँ शक्तिमान है तो उनसे कहो, तो उन्होंने कहा नहीं, माँ को ज्यादा पता है।
माँ को से कुछ छिपा नहीं है, ठीक करना होगा वो करेंगी। यदि मेरे को फल दे के मुक्त करना होगा तो नहीं, नहीं हटाएंगी। ये तो उनको पता है, ऐसा विश्वास। तो भगवान को पता है हमारा भला किसमें है, इसलिए भगवान एक बार ध्यान रखो, ये कहा सोचा करो कि दीन बंधु दीनानाथ, तुम्हारी मेरी डोरी तुम्हारे हाथ, मेरी डोरी आपके हाथ है, आप जैसे हिलाएंगे, जैसे उमादार जोशित की नाई, सब ही नचावत राम गोसाई। जैसे कठपुतली को धागे से लोग नचाते हैं, ऐसे ही भगवान हमको नचाते हैं। अपन तो उनके बंदर हैं, उनकी कठपुतली है, हाँ, वो नचाते हैं, हम नाचते हैं, हमारा अलग कोई अस्तित्व नहीं है। और थोड़ा सा धीरे धीरे हम अपने जीवन को भगवान के हाथों में दे दें। जैसे एक मिट्टी होती है, मिट्टी तो कुम्हार के हाथों घड़ा बनती है, पर इतना समर्पण, वो कूटता भी है, छानता भी है, गीली भी करता है, चाक में चढ़ाता है और धागे से काटता है बर्तन को, ऐसे करता रहेगा, नीचे को काट देगा, उठा के धर देता है। हमने घड़े बनाते देखा है। और गुरु को और कुम्हार की तुलना एक की गई है। हाँ, गुरु जो है कुम्हार है, शिष्य कुंभ है, शिष्य जो है घड़ा है। हाँ, वो क्या करते हैं, कर, खोट काटते हैं, उसके कंकड़ निकालते हैं और अंदर हाथ लगा के, घड़े में अंदर हाथ लगा के बाहर मारत चोट। कभी घड़ा बनाता देखा? अंदर एक वो लगाए रहता है ऐसे, अंदर लगा के वही मरता है, जहां जहां वो लगाता है वहीं वहीं ठोकता है, क्योंकि ऐसे ही ठोक दे तो घड़ा ही ठीक हो जाए। हाँ, अब इतनी कला हमें नहीं आती कि तुमको कैसे ठोकें कि तुम ठीक हो जाओ, तुम नाराज हो जाओ। अब उस घड़े को तो अकल नहीं है, इसलिए मिट्टी ले ली, अपना ठोक ठाक के बनाता रहता है। अपन ठोकने लगते हैं तो तुम नाराज हो जाते हो। तुम चाहते हो गुरुजी हमारे मन की करें, तुम ठीक बनो ऐसा करें नहीं। ठीक बनाने के लिए जो उचित हो वो कदम उठाए नहीं। हाँ, वो तो जो हम कहें ऐसा कर दें। यदि तुम्हारा लव मैरिज करने का हो तो स्वामी जी छूट दे दें, बहुत अच्छा है। हाँ, तुम जो चाहो उसकी छूट मिलनी चाहिए। ये नहीं है कि गुरुदेव आप जो कहो वो हम करेंगे। ऐसे शिष्य मिलना बड़ा मुश्किल है जो गुरु के कहने पर चलते हो, ऐसे जो भगवान के हुक्म को, हाँ, उनके हुक्म को मान कर चले।
गुरुओं ने कहा हुक्मी अंदर सब है, बाहर हुक्म न कोई। परमात्मा के हुक्म के बाहर कुछ नहीं है। वो जो बनाता है बन जाओ, जो बनाया बन गए। हाँ, जो बनाया अपन बन गए। आदमी बनाया आदमी बन गए, जानवर बनाता जानवर बन जाते, जो बनाता बन गए और उसी में खुश। सारी दुनिया के जीव भगवान ने जो बनाया उसी में मस्त है, कोई भगवान को गाली नहीं देता। ये बता, हाँ, एक मनुष्य ही है जो प्रार्थना भी करता है, धन्यवाद भी देता है और गाली भी यही देता है। तूने ये नहीं किया, हमने ये किया, हमने तो मंदिर बनाया। गिला शिकवा भी मनुष्य करता है, कभी-कभी धन्यवाद देता है। मेरे एक गुरु भाई थे, कलकत्ते में एक यज्ञ करना था, पूरी तैयारी करी, मन बना लिया, ऐसा लगा ये नहीं हो पाएगा, सहयोग नहीं मिलेगा। तो उस दिन गुरुदेव की फोटो, दो एक दिन तो करते रहे, गुरुदेव की फोटो हटा दी, देख लिया तुम सिद्ध नहीं हो, मैंने आजमा लिया। अब गुरुदेव से नाराज हो गए। मेरे उनके गुरु एक ही, मैं भी साथ था, तो गुरु जी की फोटो हटा दी। अब दूसरे दिन सहयोगी आ गए, हाँ, और काम ठाठ से चलने वाला हो गया, तो फिर टांग दी। कहते पहले ही आप कर देते तो मुझे गुस्सा क्यों आता। हाँ, ऐसे ही एक जाट टाइप का कोई था यादव, तो भैंसे चराता था, अब उसकी भैंसें खो गई। हाँ, अब उनका वही धंधा, वही रोजगार, वही दूध, उसी से जीविका चलती, वो भैंसें खो गई। अब वो मिले नहीं, तो एक दिन भगवान से कहा मिल जाए, दूसरे दिन कहा, जब तीन चार दिन नहीं मिली तो उसको तो बड़ा वो शोक दुख हुआ, ठाकुर जी को तालाब में छोड़ाया, तालाब में फेंक आया कि क्या करें, जब इतना भी नहीं करते तो तुमको पालने से क्या फायदा। हाँ, लोग सोचते हैं मंदिर तो इसलिए बनाया, इतना खर्चा, कोई अटके पर काम आएंगे। अब वो भैंसें नहीं आई, अब फेंक आए, और फेंक के आए, दूसरे दिन भैंसें आ गई। फिर तालाब से ढूंढ के लाया कि पहले ही ढूंढ देते तो ये दुर्दशा काहे को होती। तो हम तो भगवान को भी ऐसे मतलबी लोग हैं कि एक दिन मन की ना करें तो नाराज हो जाते। गुरु से नाराज हो जाएं, भगवान से नाराज हो जाएं, धर्म से नाराज हो जाएं। ये हिंदू, एक आध मूर्ख हिंदू है तो उससे क्या हो गया, एक आध राजनीतिक लोग धूर्त हैं तो उनसे तुम क्या देश का सुधार भूल जाओगे। तो किन्हीं दो चार के कारण हमको उनकी बुराई नहीं मानना चाहिए। इतने बड़े समाज में सब तरह के लोग होते हैं और नकल भी यद यद आचरति श्रेष्ठ तत् तदेव तरो जना, जो जो आदर्श पुरुष हैं उनके पद चिन्हों पर चलो। महाजनों एन गतः सपंथा, महापुरुष जिस रास्ते से चलें उससे चलना चाहिए, हमें उनकी नकल नहीं करना चाहिए जो भटके लोग हैं। ये जो पिक्चरों में आते हैं कई बार वो तो हैं ही भटके, पर ना भी भटके हों तो उनका धंधा है, उन्हें वैसे ही दिखाना है, नंगे दिखाना, गलत खड़े होके दिखाना, चूमते दिखाना, प्यार करते दिखाना। कहो ना भी करते हो, जिनसे जलते हो यदि वही अभिनेता हो तो भी उन्हें प्यार दिखाना पड़ेगा, क्योंकि उसकी रोटी है, कमाई है। वो इतने बुरे ना भी हो जितना तुम समझते हो, तो तुम तो धोखे में आ जाते हो। हाँ, उनकी गंदगी, वो, वो अच्छे हैं या बुरे हैं, उन्हें दिखाना ही है नाटक। एक आदमी को रोते दिखाना हो, बूढ़ा बन के दिखाना हो तो नाटक में बूढ़ा बनना पड़ेगा, दर्द ना भी हो तो दिखाएगा, हाँ, दिखाएगा। तुम सोचेगा हाय हाय बच्चे इतना मारा उसको, इतनी पीड़ा, मारा आ रहा ही नहीं, सिर्फ नाटक। तो जैसे नाटक में नाटक दिखाया जाता है, ये सब अभिनेता लोग दिखाते हैं, उसके जीवन को सच्चा मत माना करो। एक बार वो कौन था जो दीवार फांद जाता और वो स्कूटर कुदा देता, फिर बाद में जेल में बंद हुआ। बच्चे लोग कहें हम तो वो, हम किस गांधी के चरण चिन्हों पे चलो, कहें नहीं वो उसके क्या नाम था, अब पिक्चर का नाम नहीं पूछता, वो जो स्कूटर, हाँ संजय दत्त, मुझे लगता है संजय दत्त है, हाँ तुम्ही को आता है। बाबा लोग तो ऐसे ही सुने सुनाए हैं, देखा तो है ही नहीं। तो अब लड़के कहने लगे तुम राम की तरह बनना चाहते हो कि संजय दत्त की। वो समझते थे दीवारें कूद जाता इतना, माने हनुमान के बाद संजय दत्त का नंबर था। तब जब जेल में चला गया तो लोगों ने पूछा कि अब, अब क्यों नहीं छलांग लगाता, वो कहाँ गया? ये तो नाटक होता है, इतना कूद सकता है संजय दत्त, दिखाते हैं। ये पिक्चरों में जो दिखा देते हैं वो सब सच नहीं होता। कई बार वो खाते दिखाएँगे, बड़ा मीठा, बच्चे देखें मम्मी हम यही खाएँगे, वो मंजन बेचना है और साफ साफ दांत वाला लड़का ढूंढ के ऐसे ऐसे एकदम थोड़े अच्छे बाल करके वो ये शैम्पू सो बिक गया वो। ये सब बेचने वालों के धंधा है, तुम उसको सच मान लेते हो। ये एडवर्टाइजमेंट जो है ये सब प्रामाणिक नहीं होता, उनके कहे पर मत चलो, वो तुम्हारे गुरु नहीं है, गाइड नहीं है। और हम लोग भी कभी ताजमहल जाएं, कभी मंदिर जाएं, कोई बड़े स्थान पे, तो पंडे जो हैं दस मील दूर से गाइड मिल जाते हैं। हाँ, इन गाइडों से सावधान रहो।
इनको गार्ड मत समझो, ये ऐसे ही जिंदगी के गाइड करने वाले लोग मिल जाते हैं, उनके कहने के अनुसार नहीं चलो। तो मैं आज जो कह रहा था कि हम लोग पूज्य, ये हम धरती को पूज्या मानते हैं, भोग्या नहीं। नारी को पूज्या मानते हैं, भोग्या नहीं। लक्ष्मी को पूजते हैं, हम पैर नहीं लगाते लक्ष्मी को, हाँ उसका सम्मान करते हैं। पढ़ने वाली पुस्तक को मस्तक पर लगाते हैं। हम उन ग्रंथों को पूज्य मानते हैं। हाँ, पिक्चर की गंदगी, उपन्यास की किताबें चाहे लातों पे रखो, पर वो तो तुम सिर पे रखते हो। हाँ, भागवत को पैर पे रखना चाहिए और ये गंदी किताबों को सिर पे, हृदय पर जगह देते हो, जबकि हृदय पर पूज्य चीजों को। इसलिए भागवत पूज्य है, गुरु ग्रंथ साहब पूज्य हैं। इसी तरह कल्याण के ग्रंथ, विद्याएं पूज्य हैं, संत हैं, माता पिता हैं, ये पूज्य हैं। कभी-कभी आ, माता हमारी गंदगी साफ करती रही है, वो अलग विषय है, पर मेरी तो पूज्य है। ये ध्यान रखना, ये नहीं कि गंदगी साफ की थी तो मेरी माँ मेहतरानी हो गई। और फिर हमारे यहाँ तो मेहतरानी शब्द कितना है, तो महातरानी। हाँ, ये तो रानी, हमारे यहाँ साफ करने वाली भी रानी होती, पर धीरे धीरे हम लोग भूल गए। जैसे बोलते हो ना मासी, मासी माने माँ जैसी, मतलब अर्थ सीधा है, इसलिए महतरानी, तुम्हारी घरवाली रानी है तो महतरानी है। हाँ, तो हम सबको पूज्य, ये देश पूज्य पूज्य मानता है, धरती को पूज्य, ग्रंथों को पूज्य, गुरुओं को पूज्य, गाय को पूज्य मानता है, पीपल को, बड़ को पूज्य मानता है। इसलिए गाय का पूजन। किसी ने ये भी पूछ लिया कि कृष्ण भगवान गाय की पूजा करते थे, गाय की सेवा करते थे, भैंस बकरी की काहे नहीं की? मुझे तो लगता है तब भैंसें थी भी कि नहीं थी, पता नहीं, ये विदेश से आई और रही भी होंगी। हम चूंकि इतिहास के विद्यार्थी नहीं हैं, तो भैंस में वो गुण, वो स्वभाव, वो पवित्रता, वो दिव्यता नहीं है। जब पूजा का प्रश्न है तो हम पूज्य को पूजते हैं, पर जब ब्रह्म दृष्टि का प्रश्न है, जरा ध्यान रखना, उपासना के लिए हम सबको नहीं पूज पाएंगे, सब मेरी माँ नहीं हो पाती। तो उस समय तो भक्ति के समय तो माँ ही मेरी आदर्श हो, तुम सबको माँ कह भी दोगे। कई बार हमने देखा सत्संगों में कई बेटियां आती, लगता था जैसे हमने कहा ये कौन बैठती है उसके पास, कहने लगे मेरा भैया है। और शक तो होने लगा कि भैया भैया नहीं है, ये, ये सब राखी बंधाई नाटक है। देखो, इसीलिए मानी हुई कि नहीं, सगी बहन तक के लिए भी मन ठीक नहीं रहता, तो तुम ये बनावटी काहे को फर्जी नाटक करते हो। इसलिए ये, ये राखी जल्दी नहीं बांधना चाहिए। अधिकतर राखी बांधने के हमने देखा संबंध कोई लगातार अच्छे नहीं रहे।
ये ध्यान रखना, ये नाटक है, ये अपनी बुराई को छिपाने का एक तरीका भी है। इसलिए ये राखी बांध देना, माँ तो माँ को माँ समझ लो तो आप बड़े बहादुर हो, वीर हो, तुम औरों को माँ समझोगे। गांधी जी ऐसे थे, गांधी जी की महानता कि उन्होंने अपनी पत्नी को भी माँ बना लिया। ये आदर्श है कि पत्नी भी एक दिन माँ लगने लग जाए, इतना मन पर विजय पाली जाए, बड़ी ऊंची बात है। और इसीलिए ये अंतिम अवस्था है। बल्कि आर्य समाज ने, महर्षि दयानंद ने एक कहा है, द-, दस पुत्र, दस पुत्र अपनी पत्नी से दस पुत्र पैदा करे। हाँ, अब, अब तो ये ठीक नहीं है, नहीं तो सरकारें चिढ़ेंगी। हाँ, और ये सब हिंदू के लिए लागू है, हाँ, कि ये दो ही करे, एक ही करे, एक और न करे तो बहुत अच्छा। हिंदू तो मर ही जाए, दुनिया में रहे नहीं तो ही ठीक है, और लोग रहें, औरों का राज्य हो, औरों ही दुनिया में रहें, हिंदू जाति रहने लायक है ही नहीं। ये, ये कौम ऐसी है। तो गांधी जी ने माँ बनाया। महर्षि दयानंद ने कहा कि ग्या-, दस पुत्र पैदा करे और ग्यारहवां खुद, खुद पुत्र बन जाए। ये वेद मंत्र है। अर्थात कुछ पुत्रों के बाद पति को चाहिए खुद भी अपनी पत्नी का पुत्र हो जाए और पत्नी उसकी माँ हो। ये ऊंचा आदर्श। इसी तरह से पति पिता बन जाए, ये भी है। जो आज तक पति था अब मेरा पिता हो गया। ऐसे ऊंचे आदर्श भी हो सकते हैं। तो आप बधाई के पात्र हो। भारतीय संस्कृति का गौरव बढ़ाइए और पूज्य भाव जगाइए, श्रद्धा जगाइए। जगहें तो ऐसी होती हैं, मंदिर की शकल इसलिए अलग कर दी कि हमें देख करके प्रणाम करने को मन करे। तीर्थ बनाया कि वहां जाएं तो हम जूता उतार दें, परिक्रमा में जूते उतार देते हैं, जैसे धरती पवित्र है। मिट्टी वैज्ञानिक की दृष्टि से मिट्टी वैसे ही होगी। गंगा का जल थोड़ा अच्छा भी है चलो, पर हो या ना हो, पर हम गंगा की उसके कारण अच्छा नहीं मानते। हमारे वेद ने गंगा को पवित्र कहा है, तरना कहा है, इसलिए हम गंगा को याद करते हैं। और शंकराचार्य जैसे VEDANT के इतने बड़े विद्वान कहते हैं, गंगा जल लौकणिका पीता, भगवत गीता किंचित धीता। भगवत गीता थोड़ी पढ़ी और गंगा जल का एक कण भी, इसीलिए हम मृत्यु के समय किसी के मुख में गंगा जल डालते हैं। आप भूले जा रहे हो, कभी ज्यादा ज्ञान आया हो ना आया हो, नास्तिकता और आ गई।
रोज हम लोग ऐसी बातें सुनाते हैं, कबीर साहब की बातें सुनाते हैं। कबीर जी पर हमारी बहुत श्रद्धा है। कबीर जैसे ज्ञानी युगों युगों में कभी कम पैदा होते हैं, पर बहुत ऊंची बातें कई बार आम आदमी को नुकसान पहुंचाती हैं। अब ऐसे लोगों ने कह दिया गंगा के नहाने से यदि तरे तो मछली काहे नहीं तरी जिसका गंगा में ही घर है। अब ऐसी बात कह दी तो लोगों को लगा अरे मछली नहीं तरती तो कोई नहीं तरता। अब एक तर्क है, पर आप जानते हो मैं कितने बार बोल चुका कि गंगा में मछली का देह रहता है, मछली का मन गंगा में नहीं रहता, वो सिर्फ पानी में रहता है। मनुष्य के लिए गंगा है, संस्कारी के लिए गंगा है, हिंदू के लिए गंगा है। हो सकता है मुसलमान के लिए गंगा ना हो, ना हो, पर हमारी तो गंगा है। जैसे अभी कहा था कि मेरी माँ मेरे पिता की माँ नहीं भी हो तो ना हो, पर मेरी तो माँ है। यदि मुसलमान के लिए गंगा नहीं है तो क्या हिंदू के लिए भी गंगा नहीं है? यदि ये भारत माता मेरे लिए माता, मुसलमान के लिए भारत माता नहीं है, यदि मुसलमान के लिए वंदे मातरम कहने लायक नहीं है, तो क्या मेरे को भी वंदे मातरम नहीं कहना चाहिए? क्या मुझे इस धरती का आदर नहीं करना चाहिए? मान लो मेरे पिता को कोई पिता नहीं मानता या मेरे गुरु को कोई गुरु नहीं मानता, तमाम लोग हैं जो मेरे गुरु को गुरु नहीं मानते, तुम्हारे गुरु को सब कोई गुरु मानता है क्या? तो क्या तुम ना मानोगे क्योंकि लोग नहीं मानते? तो यदि मुसलमान गंगा को गंगा नहीं मानता, यदि मुसलमान हमारे भगवान को भगवान नहीं मानता, तो हम भगवान मानना छोड़ दें क्या? यदि मुसलमान अपनी बहन को बहन नहीं मानता तो क्या हम बहन मानना बंद कर दें? आवश्यकता है कि हम मुसलमान की नकल क्यों करें? यदि हमारा ऊंचा आदर्श है तो आज नहीं कल हमारे आदर्श से प्रभावित होकर मुसलमान हमारा अनुकरण करे, हम उनका अनुकरण क्यों करें? इसलिए हम इतना ही निवेदन करेंगे, क्योंकि हमारा विषय तो ब्रह्म ज्ञान का VEDANT का रहता है और उसे पढ़ना है तो अष्टावक्र गीता पर है और, और ऐसी ऐसी सीडी हैं, और, और अभी विवेक चूड़ामणि पर अष्टावक्र गीता की तो बहुत लोगों ने पसंद किया है। जो एक बार सुनता है तो कई कई प्रवचनों को तो कहते हैं हमने दस दस बार सुना है। एक माता ने एक प्रवचन को कहा मैंने छत्तीस बार सुना, फिर अपनी बेटी को अमेरिका भेजा, अमेरिका में वो बेटी प्रभावित हुई तो हर बार मेरा कार्यक्रम कराती है मंदिर में। एक एक व्यक्ति एक एक चीज से क्या पा सकता है। तुम भी यहाँ कुछ सुनाया गया नहीं सुनाया गया, मैं फिर अंत में कहूँगा गाय पूज्य है, पीपल पूज्य है, वृक्षानाम अश्वत्था में वृक्षों में ऊर्ध्वमूल मदः शाखा अश्वत्थम प्राहुरव्यम, पीपल का वृक्ष अश्वत्थ पूज्य है, बड़ का पेड़ पूज्य है, तुलसी पूज्य है। हमारे हिंदुओं के घरों में तुलसी होना चाहिए। ओम, हाँ, दरवाजों पर लिखा होना चाहिए। हमारे घर में धार्मिक ध्वज लगा रहना चाहिए और हम गाय का सम्मान करें, जूठा ना खिलाएं, हाँ, पवित्र अपने हाथ से दें, अपनी नेक कमाई में से कुछ गाय के मुख के लिए दीजिए। एक ही दिन में खिलाओगे गाय बीमार हो जाएगी, इसलिए न कर दीजिए कि एक दिन का हमारी ओर से चारा, एक दिन का हमारी, ऐसी सी व्यवस्था करिए। और आपका पुण्य, यदि आप हिंदू हैं, आपको विश्वास है, तो आपका किया हुआ व्यर्थ नहीं जाता। यद्यपि हम लोग तो ये भी हैं कि ज्ञान की पराकाष्ठा में हम कर्म करें, फल औरों को मिले, हमें मिले ही नहीं, हमें चाहिए ही नहीं। भगवान कृष्ण फल नहीं चाहते, पर ज्ञानी को ये भी कहा है कि पुण्य दुनिया के लोग करते हैं, पर ज्ञानी को सबके पुण्यों का फल मिल जाता है ज्ञान की, क्योंकि उसके अंदर व्यापक दृष्टि होती है। शादी तुम्हारी होती, खुशी उन्हें होती। हाँ, एक बार मैंने देखा, ये दिल्ली की बात है, कुछ विदेशी, हम एक शादी में शामिल होना था तो पता लगा रहे थे किनकी शादी है। कई बार एक होटल में चार चार शादियां एक ही दिन होती हैं, बड़े बड़े होटल। अब पता लगाएं हमारी वाली कहाँ है <laughs> जिसमें हमें शामिल होना है। हाँ, जिसमें हमें शामिल होना है, हमारी वाली का मतलब ये है। तो इतने में देखा कि विदेशी लोग उधर से आए, वो लोग भी, हमने गाड़ी रोकी, विदेशियों ने रोक दी, बाजे बज रहे थे तो दूल्हे वाले, तो विदेशी रोके और आठ नौ विदेशी उतरे और वो फुटपाथ पर नाचे उस बाजे के साथ, बाजे उधर इधर नाचे, फिर गाड़ी में बैठ के चले गए। अब तुम्हारे भाई की होती तो नचते, हाँ तुम्हारे रिश्तेदार की होती तो नाचते। अब इनको पता नहीं किसकी थी, किस जाति की। ब्याह हो रहा था, नाच रहे थे, बाजे बज रहे थे, नाच के चले गए। मतलब यदि हमारे अंदर सांप्रदायिकता ना हो तो सबका आनंद हम ले सकते हैं। VEDANT कहता है सबकी शादी का आनंद तुम लो, सबके पुत्र होने का आनंद तुम लो, सबके पास होने की खुशी तुम्हें हो, और या किसी की, किसी को लाभ हुआ खुशी मुझे। ज्ञान का फल है कि सर्वानंद ज्ञानी ले लेता है। इतना ही कहकर विश्राम लेते हैं। शेष चर्चा आगे फिर कभी आएंगे तब करेंगे। ओम शांति शांति शांति।